हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने फ़ोन को Fast Charge kaise kar sakte hain, क्योंकि गाइस आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया था कि हम अपने फ़ोन को Fast Charge kaise kare. जब हम अपने फ़ोन को चार्ज पे लगाते हैं तो लगभग चार से पाँच घंटे का टाइम लग जाता है फुल चार्ज होने में। गाइस क्या आपको पता है कि हमारे फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे सेटिंग्स दिए गए हैं जिसको आप इनेबल करके ऑन करके अपने फ़ोन को Fast Charge कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको चार ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप यूज़ करके अपने फ़ोन को काफ़ी ज़्यादा Fast Charge कर सकते हो। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए फ़ोन के होम स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइस हम आ गए फ़ोन के होम स्क्रीन पे। अब चलिए मैं आपको चार ट्रिक के बारे में बताता हूं जिसको आप यूज़ करके अपने फ़ोन को Fast Charge कर सकते हो। गाइस जो चौथी ट्रिक है उसको आप जरूर देखिएगा, वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस अब आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैटरी का, ठीक है, आपको इस पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा super power saving mode. Guys अगर आप कहीं जल्दी में जा रहे हो और आपको जल्दी से अपने फ़ोन को चार्ज करना है तो सिंपली आपको सुपर पावर सेविंग मोड को इनेबल कर लेना है और अपने फ़ोन को चार्ज पे लगाना है। आपको यहाँ पे टर्न ऑन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्क्रीन है वो ब्लैक हो जाएगा कुछ इस तरह का। और गाइज आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो काफ़ी जल्दी चार्ज हो जाएगी। गाइज अगर आप कहीं जल्दी में जा रहे हो, आपको जल्दी से करीब आधे घंटे एक घंटे में अपने फ़ोन को चार्ज करना है, तो दोस्तों आप इस सेटिंग को इनेबल करके अपने फ़ोन को चार्ज कर सकते हो। इसके बाद गाइज आप इसको एग्जिट कर सकते हो, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पे exit super power saving mode पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये जो सेटिंग है ये एग्जिट हो जाएगी और पहले की तरह आपका फ़ोन हो जाएगा। अब गाइज चलिए मैं आपको दूसरे ट्रिक के बारे में बताता हूँ। गाइज अगर आप रियलमी का फ़ोन यूज़ करते हो तो आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होगा जिसका नाम है फ़ोन मास्टर, ठीक है, आपको उस एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। ये एप्लीकेशन आपको अलग से इंस्टॉल नहीं करना होगा, इनबिल्ट आपके फ़ोन में होगा। अगर आप सैमसंग का फ़ोन यूज़ करते हो तो आपके फ़ोन में फ़ोन केयर के नाम से एक सेटिंग होगी। जब आप उस सेटिंग को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। रेडमी में भी आपको सेम यही चीज़ मिलेगा। गाइस जो फ़ोन का परफॉर्मेंस है उसको आपको हंड्रेड परसेंट तक पहुंचाना है। आपको सिंपली यहाँ पे वन टच ऑप्टिमाइजेशन पे क्लिक करना है और अपने फ़ोन के सेटिंग को ऑप्टिमाइज करना है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जब आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। और गाइज यहाँ पे आपके फ़ोन की जितनी भी सेटिंग्स है वो ऑप्टिमाइज होने लगेंगी और इसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो हंड्रेड परसेंट नहीं पहुंचा है, आपको इस पर फिर से क्लिक करना होगा और ऑप्टिमाइज करना है। आपको ये तब तक करना है जब तक आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स हैं, कैश फाइल्स है वो डिलीट नहीं हो जाती, सेटिंग जो है वो ऑप्टिमाइज नहीं हो जाता है। आपको गाइज तब तक यहाँ पे क्लिक करके इसको ऑप्टिमाइज करना है और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। फिर उसके बाद आप अपने फ़ोन को चार्ज पे लगाओगे तो दोस्तों आपका जो फ़ोन है वो काफ़ी Fast Charge होगा। तो इस तरह आप अपने फ़ोन के सेटिंग को ऑप्टिमाइज कर सकते हो।
इसके बाद गाइस अब चले मैं आपको तीसरे सेटिंग के बारे में बताता हूँ। गाइस अब आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन को एक्टिवेट करना है। तो दोस्तों आपको इसके लिए अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वर्जन, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे बिल्ड नंबर पे सेवन टाइम टच करना है, क्लिक करना है, ठीक है। तो आपका जो डेवलपर ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो डेवलपर ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो चुका है। आपको सिंपली यहाँ पे बैक आना है। गाइज काफ़ी सारे फ़ोन में यहीं पे डेवलपर ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन रियलमी के फ़ोन में एडिशनल सेटिंग में जाना होता है और यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो डेवलपर ऑप्शन आ चुका है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, आपको सीधा यहाँ पे नीचे चले जाना है। नीचे आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिलेगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, आपको इस पर क्लिक करना है और गाइज आपको यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे टिक कर देना है। गाइज काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन में काफ़ी सारे ऐसे एप्लीकेशन होते हैं जब हम उनको यूज़ करते हैं और गाइज बंद करने के बाद भी वो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करते हैं, तो उसको बंद करने के लिए आपको यहाँ पे no background process process limit पे क्लिक कर देना है, जिससे गाइज वो एप्लीकेशन पूरी तरह से ऑप्टिमाइज हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे और गाइज आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो काफ़ी Fast Charge होगी, काफ़ी देर तक आप अपने फ़ोन को यूज कर पाओगे। अब गाइज चले मैं आपको चौथे ट्रिक के बारे में बताता हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके लिए आप काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हो। गाइज सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है एम्पियर, ठीक है। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। और गाइज इस एप्लीकेशन का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लिंक पे क्लिक करके भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो। गाइज इससे आप बहुत ही आसानी से पता कर सकते हो कि आपके फ़ोन का जो चार्जर है वो ठीक है या नहीं है, कितना पावर आपके फ़ोन का चार्जर दे रहा है। गाइज सिंपली यहाँ पे जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिख जाएगा, फ़ोन का मॉडल नंबर से लेके बैटरी हेल्थ और उसके बाद कौन सी कंपनी का फ़ोन है, ये सब कुछ आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अब यहाँ पे हम चार्जर को कनेक्ट करते हैं फ़ोन से। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने चार्जर को कनेक्ट कर दिया है और गाइज यहाँ पे मेजरिंग होगा, ठीक है, और ये मेजर करेगा कि आपका चार्जर जो है वो कितना पावर फ़ोन को दे रहा है चार्ज करने में। तो दोस्तों इस तरह आप देख सकते हो कि आपके चार्जर का जो पावर है वो कितना है, कहीं आपका जो चार्जर है वो कम पावर तो फ़ोन को नहीं दे रहा है। और गाइज अगर आपको यहाँ पे लगे कि आपका जो चार्जर है वो कम पावर दे रहा है तो दोस्तों आपको चार्जर को चेंज करना है, दूसरा चार्जर आपको यूज़ करना है और देखना है कि कितना पावर कौन से चार्जर से मिल रहा है। और गाइज जिस चार्जर से पावर अच्छा मिले, ज़्यादा मिले, आपको उसी से चार्ज करना है, आपका फ़ोन जल्दी चार्ज होगा, Fast Charge होगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो जो मेरा चार्जर है वो 1890 एम ए पावर दे रहा है और यहाँ पे ये फ्लैक्चुएट भी हो रहा है, बढ़ भी रहा है। तो गाइज इस तरह आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हो कि आपका जो चार्जर है वो कितना पावर आपके फ़ोन को दे रहा है। गाइज उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।